नमस्कार, GK_GS QUIZ के नाइनटीन्थ डेली QUIZ में हम आज 20 क्वेश्चन करेंगे। हर क्वेश्चन के लिए आपको 5 सेकंड का समय दिया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन 1, राष्ट्रपति के चुनाव के लिए प्रस्तावक एवं अनुमोदकों की कम से कम कितनी संख्या होनी चाहिए? ये प्रपोजर और सेकेंडरर होते हैं। तो ऑप्शन ए 10-10, बी 20-20, सी 50-50 और डी 100-100। राष्ट्रपति के चुनाव के लिए 50-50 की जरूरत होती है और उपराष्ट्रपति के लिए 20-20 की। नेक्स्ट, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। उसे अपने पद से हटाया जा सकता है। CAG is appointed by the president, we could remove him from his post. तो ये बताना है कि किस तरीके से हटाया जा सकता है। ए राष्ट्रपति द्वारा, बी संसद के दोनों सदनों के संबोधन पर, सी सर्वोच्च न्यायालय द्वारा या राष्ट्रपति की संस्तुति पर सर्वोच्च न्यायालय द्वारा। जी, इसे हटाने के लिए हमें संसद के दोनों सदनों के संबोधन की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वप्रथम किस योजना में भारतीयों के लिए अपने संविधान की बात कही गई थी? Which plan first spoke of Indians own constitution? Option A अगस्त प्रस्ताव, बी वेवल योजना, सी कैबिनेट मिशन और डी क्रिप्स योजना। जी, 8 अगस्त 1940 को लिनलिथगो थे भारत के, इस वक्त में भारत के गवर्नर जनरल, जिन्होंने कि अगस्त प्रस्ताव दिया था और इसमें ही सबसे पहली बार कहा गया था भारतीयों के ओन कॉन्स्टिट्यूशन की बात। ये 1944 और 45 की बात है, वेवल योजना, जिसके बाद शिमला कॉन्फ्रेंस हुई थी। कैबिनेट मिशन 1946 में आया, जिसने फाइनली संविधान सभा का गठन किया था, और क्रिप्स मिशन स्टैफर्ड क्रिप्स के अंडर में 1942 में आया था, जिसे पोस्ट डेटेड चेक कहा था गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? Which of the following statement is not true? Option A VAT नगर निगम द्वारा लगाया जाता था, जाता है। बी मुद्रास्फीति का कारण मुद्रा की मात्रा में वृद्धि है। सी विश्व व्यापार संगठन को विश्व अर्थव्यवस्था का तृतीय स्तंभ कहते हैं। और डी खुले बाजार की क्रियाएं साख नीति का अंग हैं। इसे ठीक से याद कर लें कि वैट जो होता है वो केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है और बाकी तीनों ही इंफॉर्मेशन सही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, सम्राट अशोक की वह कौन सी पत्नी थी जिस, जिसने उसे सबसे ज्यादा प्रभावित किया था? Who was the wife of Emperor Ashoka who had impressed him most? Option A Chandalika, B Charulata, C Gautami या डी कारुवकी।
कारुवकी हैं जिनका कि लेख कहलाता है। इलाहाबाद का जो लेख है उस पे इनका ही लेख मिलता है जिसे क्वींस एडिक्ट बोलते हैं। तो कारुवकी का उन पे सबसे ज्यादा प्रभाव था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भक्ति आंदोलन से संबंधित मराठा संतों का सही कालानुक्रम कौन सा है? Which is the correct chronological order Bhakti movement of Maratha saints? Option A Namdev, Tukaram, Eknath और रामदास, बी रामदेव, एकनाथ, तुकाराम, नामदेव, सी नामदेव, एकनाथ, तुकाराम, रामदास और डी रामदास, तुकाराम, एकनाथ और नामदेव। जी यहाँ पे आंसर होगा नामदेव, एकनाथ, तुकाराम और रामदास। इसके लिए आप याद कर सकते हैं ज्ञा ने तू रा, ज्ञा से ज्ञानेंद्र, एन से नामदेव, ई से एकनाथ, टी यू से तुकाराम और रा से रामदास। इस तरीके से ये पूरी एक लिस्ट होगी। इस शॉर्टकट से आप इसे याद आसानी से रख पाएंगे। तो ये बिल्कुल क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल बादशाह अकबर किस वाद्य यंत्र को बजाने में पारंगत थे? Mughal emperor Akbar was adept in playing which of the instrument? Option A veena, B pakhawaj, C नक्कारा और डी सितार। जी इसका आंसर होगा नक्कारा। अकबर नक्कारा बजाने में अडेप्ट थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस भारत के सॉलिसिटर जनरल ने अपने पद से इस्तीफा दिया? Which of the following solicitor general of India resigned from his post? Option A P R Vasudev Rao, B Amar Pratap Singh, C Rohinton Nariman और डी मोहन परासरन। यहां पे आंसर होगा रोहिंटन नरीमन। हालांकि मोहन परासरन के बारे में भी ये क्वेश्चन आता है और दूसरा अजीत, सॉरी रंजीत सिंह के बारे में भी ये प्रश्न आता है, जिन्होंने सत्रह में, 2017 में, आप इसको चेक कर लीजिएगा, I am not very confirm about this, लेकिन हाँ ये 2013 में इन्होंने दिया था, तो सबसे पहले इन्होंने ही दिया था, तो ये आंसर होगा रोहिंटन नरीमन। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र और राज्य के बीच धन के बंटवारे के संबंध में कौन राय देता है? Who give recommendations with regard to the division of funds between the center and the state? Option A योजना आयोग, बी प्रधानमंत्री, सी संसद या डी वित्त आयोग।
राष्ट्रपति प्रत्येक पांच वर्ष पे वित्त आयोग का गठन करता है आर्टिकल 280 के अंडर में, जो कि केंद्र राज्य के बीच में आय के वितरण को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम ओलंपिक खेल किस वर्ष आयोजित किए गए थे? In which year were the first Olympic games held? Option A वर्ष अठारह सौ छियानवे एथेंस ग्रीक, बी वर्ष 1924 पेरिस फ्रांस, सी वर्ष 1960 रोम इटली और वर्ष उन्नीस दो हजार सिडनी ऑस्ट्रेलिया। अठारह सौ छियानवे में, अम, ओलंपिक स्टार्ट किए गए थे एथेंस ग्रीस में। इस बार के ओलंपिक कैंसिल हो गए हैं जो कि टोक्यो जापान में होने थे, तो वो अभी आप इसे कैंसिल ना मान करके ये मानिए कि ये पोस्टपोन हो गए हैं फॉर द ईयर 2001। वेन्यू वही रहेगा 2021, यानी 2021 में ये टोक्यो जापान में होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो which of the following is not matched? National knowledge commission 2005, administrative reform commission 1966, Indian atomic energy commission 1948 या कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया 2003। जी, इस तरीके के क्वेश्चन आ जाते हैं, थोड़ा ट्रिकी है, ये 2002 होगा वर्ष, बाकी सब आपको याद कर लेना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय मानकीकरण प्रशिक्षण संस्थान निम्नलिखित में से किस नगर में है? तो नेशनल स्टैंडर्डाइजेशन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट किस शहर में है? Option A Hyderabad, B Nagpur, C Chandigarh, D Noida. NSTI Noida में है, तो आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश से होकर बहने वाली नदियां कौन सी हैं? Which are the rivers flowing through Himachal Pradesh? Option A केवल व्यास और चिनाब, केवल व्यास और रावी, केवल चिनाब, रावी और सतलुज, व्यास, चिनाब, रावी, सतलुज, यमुना। जी, इसका आंसर होगा डी। ये सभी पांचों RIVER हिमाचल प्रदेश से होकर के गुजरती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? Which of the following statement is true? Option A, Amrita Devi Bishnoi ने भारत में सर्वप्रथम चिपको आंदोलन जोधपुर में चलाया। बी, स्वतंत्र भारत में चिपको आंदोलन का सर्वप्रथम नेतृत्व गौरा देवी द्वारा किया गया। सी, ए तथा बी दोनों, और डी उपरोक्त में से कोई नहीं।
अमृता देवी बिश्नोई, जो कि बिश्नोई समाज की थी, इन्होंने सबसे पहली बार जब लोग पेड़ों को काट रहे थे तो ये उनको, उनसे जाकर के चिपक के खड़ी हो गई पेड़ों से, जिसके कारण कि इन्होंने पेड़ों को बचाया था। इसी तरीके को गौरा देवी ने चमोली डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड में अपनाया और वो चिपको मूवमेंट बना, जिसको कि, जिसमें कि बाद में फिर सुंदरलाल बहुगुणा जुड़ गए और उन्होंने इसको एक नया लेवल दिया। तो इसलिए इसका आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरिस्का पक्षी विहार कहाँ अवस्थित है? Option A Haryana, B Gujarat, C Rajasthan और डी मध्य प्रदेश। जी, सरिक्षा, सरिस्का पक्षी विहार राजस्थान में है, अलवर डिस्ट्रिक्ट में। तो महत्वपूर्ण जगह है, टाइगर रिजर्व भी हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संगमरमर की भूमि के नाम से प्रसिद्ध है। The place is famous as land of marble. Option A France, B Germany, C चीन और डी इटली। इटली को लैंड ऑफ मार्बल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल विवाह की प्रथा को कब समाप्त किया गया? When did the practice of child marriage end? Option A अठारह सौ बासठ, अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ बयासी या अठारह सौ बानवे। यहाँ पे केशव चंद्र सेन का नाम आपको याद रखना चाहिए, यही थे जिनके, जिन्होंने मुख्य रूप से इसमें भूमिका निभाई थी। आंसर होगा बहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? Option A diesel loco works Forbesganj, B rail coach factory Kapurthala, C diesel modernisation work Patiala या D Chittaranjan loco works West Bengal. जी, ये फरविसगंज में नहीं है बल्कि ये वाराणसी में है। वरुणा और असी दो नदियों के बीच में बसा था, इसलिए वाराणसी कहा जाता है। इसका एक और कारण ये भी है, यहाँ पे अस्सी घाट हैं, वैसे तो बयासी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस खेल को दक्षिण भारत में चेडुगुडु के नाम से पुकारा जाता है? Which of the following game is called as Chedugudu in South India? Option A kabaddi, B hockey, C basketball, D billiards. जी, इसका आंसर होगा कबड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, भारत में पहली मुद्रण मशीन की स्थापना किसने की? ऑप्शन ए पुर्तगालियों ने, बी अंग्रेजों ने, सी फ्रांसीसियों ने या डी डचों ने। ये पंद्रह सौ ये 1556 में एस्टैब्लिशमेंट किया था पुर्तगालियों ने, और पहली बुक जो निकाली गई थी वो भारत में भी बाइबल ही निकाली गई थी भाई, ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार से आशा करता हूँ कि आपको ये QUIZ पसंद आया होगा। कमेंट बॉक्स में अपने मार्क्स बताएं और अगर कोई फीडबैक हो तो ज़रूर दें। Thank you so much.